Hello friends, welcome to my channel English Wala. Friends, आज की हमारी क्लास है शॉर्ट सेंटेंसेस की क्लास। फ्रेंड्स, इंग्लिश सीखने के लिए शॉर्ट सेंटेंसेस भी आने ज़रूरी हैं, ठीक है। ये शॉर्ट सेंटेंसेस फ्रेंड्स वो होते हैं जो ज़्यादातर हम डेली में उन्हें यूज़ करते हैं, ठीक है, और डेली यूज़ के सेंटेंसेस आने भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो आज की जो हमारी क्लास है उसका मेन टॉपिक यही है शॉर्ट सेंटेंसेस, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अपने सेंटेंसेस की तरफ। हमारा फर्स्ट सेंटेंस है घर पर रहो। घर पर रहो। आपने देखा होगा जब कोरोना काल आया था उस टाइम पे आपको ये लाइन सबसे ज़्यादा सुनने के लिए मिली थी कि घर पर रहो, means be at home, be at home, ठीक है। घर पर रहो के लिए क्या यूज़ कराए, बी एट, बी एट पर रहो मीन्स घर पर रहो, be at home, clear. Next है बाहर मत जाओ। जब घर पर रहो तो एक क्या बोला जा, एक लाइन और बोली जाती है क्या कि बाहर मत जाओ। तो बाहर ना जाने के लिए, जब बाहर जाने के लिए मना किया जाता है तो डोंट गो आउट। मत के लिए जब कोई काम मना किया जाता है, किसी काम को करने के लिए मना किया जाता है, तो उस मत के लिए क्या लगाया जाता है, डोंट, ये मत करो, डोंट डू इट. तो बाहर मत जाओ तो don't go out, clear. Don't go out, बाहर मत जाओ, क्लियर। नेक्स्ट है हमारा दूरी रखो। आपने ये वर्ड्स बहुत ज़्यादा सुनने के लिए मिला होगा, ज़्यादातर आपको ये वाहनों के पीछे, गाड़ियों के पीछे भी लिखा हुआ देखा होगा कि दूरी बनाए रखो, यानी कि दूरी रखो, कीप डिस्टेंस, दूरी रखो, क्लियर। नेक्स्ट है अकेले रहो। अकेले रहो मीन्स बी अलोन, अकेले रहो, क्लियर। नेक्स्ट है सावधान रहो। ये लाइन आपको बहुत सारी जगह देखने के लिए ज़रूर मिलेगी। मोस्टली आपको किसी भी चीज़ का बोर्ड है, ज़्यादातर बोर्ड पर लिखा हुआ ज़रूर मिलेगा। और जैसे कि आपको किसी मतलब घर के बाहर भी बोर्ड पर ज़रूर लिखा होता है कुत्तों से सावधान रहो, इस तरीके से, मतलब सावधान रहो। सावधान रहो के लिए क्या यूज़ होता है, बी केयरफुल मीन्स सावधान रहो। किसी भी चीज़ से जब आपको बोला जाएगा, अलर्ट किया जाएगा कि सावधान रहो, means be careful, clear. Next है मुझसे बात करो। जब आपसे कोई बात नहीं करता है तो आप उससे क्या बोलते हो, प्लीज़ मुझसे बात करो, मुझसे बात करो। तो मुझसे बात करने के लिए जब आप किसी से रिक्वेस्ट करते हो मुझसे बात करो, तो उसके लिए क्या होगा, टॉक टू मी, प्लीज़ मुझसे बात करो, please talk to me, clear, मुझसे बात करो। नेक्स्ट है इसे लिखो। किसी चीज़ को लिखने के लिए तब बोला जाता है कि इसे लिखो, तो इसे लिखो के लिए क्या यूज होगा, write it down. Write it down means इसे लिखो, क्लियर।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है यह सच है। जब आपसे कोई कुछ बात पूछता है, आप उसको बता रहे होते हो, तो ज़्यादातर वो बोलेगा नहीं ऐसा नहीं है, तो आप क्या बोलते हो, नहीं ये ही सच है, ये सच है। या फिर कोई अदर पर्सन आपसे बोलता है कि ये बात ऐसे थी और ये सच है, मीन्स जब किसी, जब कोई किसी सच को बताएगा कि हाँ यह सच है, तो उस सच के लिए क्या यूज करेंगे, इट्स ट्रू. इसको क्या बोला जाएगा, इट्स मीन्स यह, और ट्रू को क्या बोला जाता है, सच मीन्स सत्य है, यह सच है, इट्स ट्रू। क्लियर। नेक्स्ट है सच बताओ। अभी भी सच नहीं बोला, सच बताओ। सच बताओ के लिए आप क्या यूज करेंगे, टेल मी ट्रूथ। बताओ, बताओ के लिए क्या यूज करा है, टेल मी, और ट्रूथ तो पता ही है, ट्रूथ किसके लिए यूज होता है, सच के लिए। टेल मी ट्रूथ, सच बताओ। तो आप क्या बोलेंगे, इट्स ट्रूथ, ये ही सच है, ये सच है, जो भी मैंने बताया ये सच है। क्लियर, दोनों सेंटेंस आपको क्लियर हुए। नेक्स्ट है इसे अभी करो। जब आप किसी को कोई वर्क करने के लिए देते हैं और उसने बोला पेंडिंग में डालने के लिए, ठीक है मैं इसे कल कर दूंगा, तो आप क्या बोलते हो, तो नहीं इसे अभी करो, इसे अभी करो। अभी करो के लिए डू इट नाउ. नाउ किसके लिए लगता है, अभी के लिए, अभी, और करना डू इट, तो इसे अभी करो, इसे अभी करो तो डू इट नाउ. क्लियर. आंख मत मारो, आंख मत मारो के लिए क्या यूज होगा, डोंट विंक्स। मत के लिए मैंने आपको पहले ही बताया है कि डोंट जहां होगा वहां मत के लिए यूज किया जाएगा। मत करो, किसी काम को रोकने के लिए जब बोला जाएगा इसे मत करो, प्लीज इसे मत करो, प्लीज डोंट डू इट, तो मत के लिए डोंट का यूज होता है। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट है मुद्दे पर आओ। जब आप किसी से बात कर रहे हो, उससे कुछ पूछ रहे हो, तो वो आपको क्या कर रहा है, गोल गोल घुमाता है, तब तब आप क्या यूज करते हैं, फालतू की बातें मत करो, मुद्दे पर आओ, जो मेन बात है वो बताओ। तो मुद्दे पर आओ यानी कि मेन बात पर आओ के लिए क्या होगा, कम टू पॉइंट, यानी कि मेन बात पर आओ, जो बात है जो मुद्दा है उस पर आओ, come to the point. Clear. Next है बहुत चालाक। जब हम किसी से बोलते हैं बहुत चालाक, बहुत चालाक हो, तो उसके लिए क्या यूज होगा, टू क्लेवर। चालाक को हम क्या बोलते हैं, क्लेवर, यानी कि टू क्लेवर, बहुत चालाक हो। क्लियर। नेक्स्ट है यह गैर कानूनी है, गैर कानूनी है, इट्स इलीगल। गैर कानूनी को क्या बोला जाता है, इलीगल। ठीक है, गैर कानूनी, गैर कानूनी। क्लियर। तो आज की क्लास हमारी यहीं ख़त्म होती है। आई होप आपको ये छोटे-छोटे शॉर्ट सेंटेंसेस क्लियर हुए होंगे। अब से आप इन सेंटेंसेस का यूज़ हिंदी में ना करके इंग्लिश में करेंगे। क्लियर। तो थैंक यू, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।